स्टूडेंट्स नेक्स्ट स्ट्रक्चर हम डिस्कस करते हैं बेरिलियम मॉलिक्यूल का, कि बेरिलियम मॉलिक्यूल की फॉर्म एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता। तो स्टूडेंट्स क्या करेंगे, हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑलरेडी मेंशन की हुई है। वन एस के लिए भी आप ऐसी ही डायग्राम बनाएंगे जैसे आपने टू एस के लिए बनाई। मैं सिर्फ टू एस के लिए यानी कि वैलेंस के लिए आपके लिए लिख देती हूँ। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके पास टू एस की आप बात कर रहे हैं, टू एस आपने बेरिलियम एटॉमिक ऑर्बिटल मेंशन किए, बेरिलियम मॉलिक्यूल के लिए आप लिख रहे हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लिख देंगे कि ये टू इलेक्ट्रॉन्स कम्प्लीटली फिल्ड हैं। अब क्या होगा स्टूडेंट्स कि आपका जो बॉन्डिंग Molecular Orbital है वो भी फिल होगा, जबकि एंटी बॉन्डिंग Molecular Orbital भी आपके पास फिल होगा, बी एम ओ। इसको आप मेंशन कर देंगे कि ये सिग्मा टू एस है और ये क्या है, सिग्मा स्टार टू एस है। अब इसके लिए जब आप बॉन्ड ऑर्डर स्टूडेंट्स कैलकुलेट करेंगे तो किस तरह से होगा कि number of electrons in bonding molecular orbital that is two, यानी कि आपने वैलेंस के लिए ही कैलकुलेट कर लेना है, तो ओवरऑल वही कैलकुलेशन आपकी निकलेगी, इजीली आप कैलकुलेट कर लेंगे। Number of electrons in bonding molecular orbital two minus in that of anti bonding molecular orbital divided by two, तो स्टूडेंट्स आपका ये आंसर जीरो आएगा। यानी कि आपके पास जो बेरिलियम मॉलिक्यूल है वो अनस्टेबल है, वो एग्जिस्ट नहीं कर सकता in the form of molecules. Moving forward students boron की तरफ चलते हैं। अब स्टूडेंट्स बोरॉन को मैंने स्प्लिट किया हुआ है आपके लिए ताकि आपके लिए आसानी हो। हमने क्या किया कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मेंशन कर दी। वन एस के लिए बिल्कुल वैसी ही डायग्राम बनेगी जैसे टू एस के लिए बनी, मैं आपके लिए फिर बना देती हूँ। एटॉमिक ऑर्बिटल्स को स्टूडेंट्स आप नीचे इनको मेंशन करेंगे, एनर्जी लेवल के हिसाब से आप इनका लेवल इंक्रीज करेंगे, यानी कि पहले आप वन एस का लिखेंगे, एक पेज पे जब आप बनाएंगे वन एस का लिखेंगे, टू एस का लिखेंगे और टू पी का लिखेंगे। ज़्यादा स्टूडेंट्स वैलिड चीज़ ये होती है कि जब आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जब ये क्वेश्चन आता है तो आप हमेशा वैलेंस ऑर्बिटल्स के लिखते हैं, यानी कि टू एस और टू पी के लिए आप ड्रॉ कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स टू एस के लिए मैं ड्रॉ करने लगी हूँ, एटॉमिक ऑर्बिटल्स मैंने मेंशन कर दिए। यहाँ पे क्या किया, टू एस के लिए हमने फिल कर दिए, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर। अब जब सिग्मा टू एस बनेगा तो वो भी फिल होगा, जबकि जो सिग्मा स्टार टू एस बनेगा एंटी बॉन्डिंग Molecular Orbital वो भी कम्प्लीटली फिल होगा। आगे जाके हम क्या करेंगे कि पी ऑर्बिटल्स के लिए देखेंगे। अब स्टूडेंट्स टू पी आपने ऐसे मेंशन कर दिया, टू पी ऐसे मेंशन कर दिया, यहाँ पे आपने एक इलेक्ट्रॉन दिखा दिया कि ये वाला, ये वाला ऑर्बिटल आपके पास फिल्ड है। स्टूडेंट्स एक बात याद रखिएगा कि जो हम फिलिंग करते हैं ऑर्बिटल्स के अंदर वो हम अकॉर्डिंग टू ऑफ बॉफ प्रिंसिपल और पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल करते हैं, यानी कि हम दो, हम इलेक्ट्रॉन्स को उनके एनर्जी लेवल के हिसाब से प्लेस करते हैं, जिसका एनर्जी लेवल कम है उसमें पहले इलेक्ट्रॉन्स प्लेस होंगे, पहली बात। दूसरी बात ये स्टूडेंट्स कि हम हमेशा जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है हम पहले उसको फिल करते हैं वन एक एक करके, उसके बाद हम उनकी पेयरिंग करते हैं जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स की तादाद ज़्यादा होती चली जाती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि जो बोरॉन, कार्बन और नाइट्रोजन, ये जो लाइट मॉलिक्यूल्स हैं या जो लाइटर मॉलिक्यूल्स हैं, इनके अंदर जो आपके पास सिग्मा टू पी एक्स होता है इसकी एनर्जी ग्रेटर होती है as compare to that of pi two p x, pi two p y and pi two p z. और वो क्यों होती है वो हमने डिस्कस किया था कि टू एस और टू पी ऑर्बिटॉल्स के दरमियान इतना ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस नहीं होता, जिसकी वजह से होता ये है कि जो आपके पास ये दो डीजनरेट ऑर्बिटॉल्स जो होते हैं इनके अंदर कुछ ऐसे होता है कि इन डीजनरेट ऑर्बिटॉल्स की एनर्जी सेम रह जाती है, जबकि जो सिग्मा टू पी एक्स ऑर्बिटॉल है वो एनर्जी में थोड़ा सा रेज हो जाता है। ये आपके पास स्टूडेंट्स आ गए pi star two p y, pi star two p z, और ये आपके पास आ गया सिग्मा स्टार टू पी एक्स। यहाँ पे आपने लिख दिया बोरॉन के एटॉमिक ऑर्बिटॉल है ये, और यहाँ पे आपने बोरॉन मॉलिक्यूल लिख दिया। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप टू पी वाई और टू पी जी में इनको प्लेस कर देंगे, ऐसे हो गया। अब आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स कि आप बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करेंगे, तो मैंने आपको बताया था कि जो वैलेंस है आप उसके थ्रू ही कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा two minus zero divided by two, तो ये आपके पास आ जाएगा बॉन्ड ऑर्डर वन, वन के इक्वल आ जाएगा। स्टूडेंट्स अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं पाई टू पी वाई के अंदर, पाई टू पी जी के अंदर। अनपेयर्ड है electrons which means it is paramagnetic in character. Paramagnetic का मतलब ये है कि it will attract magnetic field. उसके अलावा स्टूडेंट्स हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। जो इसकी बॉन्ड एनर्जी है स्टूडेंट्स वो है 270 किलो जाउल्स पर मोल। स्टूडेंट्स मैं आप लोगों के लिए इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देती हूँ जो कि after the formation of MOT diagram हम लिखते हैं। Two atomic orbitals of boron, आगे आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिख देंगे one s two, two s two, two p one forms boron molecule. K K आप लिख देंगे वन एस के लिए, और यहाँ पे आगे फर्दर आप वैसे ही लिखेंगे sigma two s whole square, sigma star two s whole square. उसके बाद स्टूडेंट्स आपके पास आ जाता है pi two p y, pi two p y whole one, pi two p z whole one, and then आप ब्रैकेट्स क्लोज कर देते हैं। Moving forward students nitrogen molecule को डिस्कस करते हैं। नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का भी वैसे ही सिमेट्री है जैसी बोरॉन के लिए है। टू एस के लिए, टू एस और वन एस के लिए हम मेंशन नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी स्टूडेंट्स आपको पता है कि उसको आपने कैसे डील करना है। हम पी ऑर्बिटॉल्स के लिए लिखते हैं। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपने देखा होगा कि एटॉमिक ऑर्बिटॉल्स मेंशन है, मॉलिक्यूल को हमने मेंशन किया हुआ है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटॉल को आपने मेंशन किया हुआ है और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटॉल को आपने मेंशन किया हुआ है। स्टूडेंट्स हमेशा याद रखिएगा कि आप हमेशा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटॉल को पहले फिल करते हैं, देन जब आप उनको फिल कर लेते हैं फिर आप एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की फिलिंग की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पे सिक्स इलेक्ट्रॉन्स थे एज अ होल अगर देखा जाए तो, तो सिक्स यहाँ पे फिल हो गए। अब आप क्या करेंगे कि बॉन्ड ऑर्डर इसका थ्री है, इसको कैलकुलेट आप कैसे कर सकते हैं कि six electrons were present in the bonding molecular orbital minus zero divided by two, तो सिक्स डिवाइडेड बाय टू आए, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो आपके पास यानी कि बॉन्ड ऑर्डर आया थ्री का। थ्री का बॉन्ड ऑर्डर आया विच मीन स्टूडेंट्स के नाइट्रोजन के दरमियान थ्री बॉन्ड्स या ट्रिपल बॉन्ड्स एग्जिस्ट करते हैं नाइट्रोजन मॉलिक्यूल के दरमियान ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट करते हैं स्टूडेंट्स। कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, तमाम इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं, which means it is diamagnetic in character. उसके अलावा स्टूडेंट्स बॉन्ड एनर्जी इसकी काफ़ी ज़्यादा है जो कि है nine forty six kilo joules per mole. और इसके लिए भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप वैसे ही लिखेंगे जैसे हमने स्टूडेंट्स बोरॉन के लिए लिखी, टू एन, यहाँ पे आप कॉन्फ़िगरेशन लिख देंगे one S two, two S two, two P X one, two P Y one, two P Y one और टू पी जी वन। इस तरह से स्टूडेंट्स आप इसको मेंशन कर देंगे nitrogen molecule, then K K sigma two S whole square, sigma star two S whole square, sigma star two, two X whole square. यहाँ पे स्टूडेंट्स आप सबसे पहले लिखेंगे pi two P Y, pi two P Y whole square, then आपके पास आ जाता है pi two P Z whole twice, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स आप एनर्जी के अकॉर्डिंगली लिख रहे हैं तो आपके, आप कैसे लिखेंगे sigma two P X whole twice और आपकी ब्रैकेट्स क्लोज हो जाएंगी। मूविंग फॉरवर्ड स्टूडेंट्स हम डिस्कस करते हैं ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को। ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के लिए स्टूडेंट्स आपके पास पूरी एमओटी डायग्राम मेंशन है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के अंदर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है एज अ एटॉमिक ऑर्बिटल देखा जाए तो। तो होता ये है स्टूडेंट्स कि जब आप फिल कर रहे होते हैं तो जब आप बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को फिल कर देते हैं तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड रह जाते हैं। अब वो दो इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड रहने की वजह से ये जो मॉलिक्यूल है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक है, means that it is attracted by the magnetic field, stable molecule है। बॉन्ड ऑर्डर टू का मतलब ये है स्टूडेंट्स के दो बॉन्ड्स एग्जिस्ट करते हैं और इसके लिए भी बिल्कुल आप वैसी ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे स्टूडेंट्स जैसी आपने लिखी नाइट्रोजन के लिए। स्टूडेंट्स इसकी बॉन्ड एनर्जी हम चेक करते हैं वो है four ninety eight kilo joules per mole. Students बिल्कुल इसी तरह मैं आपके लिए फ्लोरीन की डायग्राम जो है उसको हम देख लेते हैं कैसे डील करना है। स्टूडेंट्स टू पी ऑर्बिटॉल है आपके पास, two P X, two P Y, two P Z, आपके पास एक ऑर्बिटॉल अनपेयर्ड है, वन टू थ्री फोर फाइव, आपके पास एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे यहाँ पर स्टूडेंट्स आपके पास एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है। आप क्या करेंगे, फिलिंग स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, अब यहाँ पे ऑक्सीजन और फ्लोरीन की केस में स्टूडेंट्स जो आपके पास सिग्मा टू पी एक्स है उसका एनर्जी लेवल कम है as compare to that of pi two p y and pi two p z. इनका एनर्जी गैप, एनर्जी डिफरेंस ज़्यादा है, इसलिए इसको जो लिखने की अरेंजमेंट है, इसकी डायग्राम ड्रॉ करने की अरेंजमेंट है, वो ज़रा सी चेंज हो जाएगी। Sigma star two p x, pi star two p y, pi star two p z. अब इनको हम फिल करेंगे, सिक्स फिल हो गए ये ऑर्बिटॉल्स आपके पास स्टूडेंट्स, इनमें आप फिल करेंगे तो आपके पास स्टूडेंट्स पीछे रह गए। पहले हम इनको फिल करेंगे, देन हम जाएंगे टू पी एक्स की तरफ। स्टेबल मॉलिक्यूल है स्टूडेंट्स, इसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, सिक्स माइनस फोर हो जाएगा ये आपके पास, six minus four divided by two, two divided by two is equals to one. Stable molecule है स्टूडेंट्स और डायमैग्नेटिक है, means that it is repelled by the magnetic field. इसके अंदर तमाम इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो पेयर्ड हैं। और स्टूडेंट्स जो बॉन्ड एनर्जी है इसकी वो है 159 किलो जाउल्स पर मोल। स्टूडेंट्स एक बात याद रखिएगा कि फ्लोरीन के अंदर एक बॉन्ड एग्जिस्ट करता है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के अंदर दो बॉन्ड एग्जिस्ट करते हैं as mention by its bond order, और नाइट्रोजन के दरमियान ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है। स्टूडेंट्स बॉन्डिंग का नंबर ऑफ बॉन्ड्स का डायरेक्ट रिलेशन होता है बॉन्ड लेंथ के साथ। सबसे ज़्यादा बॉन्ड लेंथ होगी फ्लोरीन की जो कि 1.43 एंगस्ट्रॉन्ग है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की है 1.21 एंगस्ट्रॉन्ग और नाइट्रोजन की सबसे कम होगी दैट इज़ 1.09 एंगस्ट्रॉन्ग। अब ये क्यों होगी इसको हम फर्दर चैप्टर में डिस्कस करेंगे।